harekrishna. एक दिन एक राजा रथ में बैठकर अपने महल से बाहर निकला तो कुछ लोग राजा के साथ थे। राजा रथ में बैठा हुआ था। जैसे ही महल के बाहर रथ निकला तो एक जरूरतमंद व्यक्ति जिसके कपड़े फटे हुए थे, भूखा प्यासा था, राजा ने उसको देखा कि ये जरूरतमंद व्यक्ति खड़ा है, कपड़े फटे हैं, मुंह सूखा हुआ है, लगता है बहुत दिनों से भूखा प्यासा है। तो राजा ने रथ को रोका और चुपचाप एक मंत्री को बुलाया और कहा कि ये जो व्यक्ति है बड़ा जरूरतमंद है, इसको ना कुछ कपड़े लट्टे अनाज दे दो। और थोड़ी देर में वो मंत्री सारी व्यवस्था करके आया और उसको दिया। तब उस जरूरतमंद व्यक्ति ने कहा, राजा मुझे आपने इतनी सारी चीजें दे दी, मैंने तो आपसे कुछ मांगा ही नहीं, मैंने तो आपसे कुछ मांगा ही नहीं, आपको कैसे पता चला कि मुझे इन वस्तुओं की जरूरत है? ध्यान से सुना, आज 15 नवंबर है डेट, आपको डेली कथा मिल रही है ना, और डेली व्हाट्सएप पे कथा सुनिए आप जो हम आपको भेज रहे हैं। तब उस जरूरतमंद व्यक्ति ने कहा कि राजा आपको कैसे पता चला कि मुझे इन सब चीज़ों की ज़रूरत है, कि मुझे कपड़ा चाहिए, अनाज, राशन चाहिए, और आपने तो वो सारी चीज़ें दे दी जो मुझे ज़रूरत है, जबकि मैंने मांगी नहीं, आपको कैसे पता चला? तब उसने कहा राजा ने कि मैं राजा हूँ, मुझे पता चल जाता है कि किसको क्या चाहिए। भाई तुम्हारा मुंह सूखा हुआ है, हम्म, और तुम्हारे वस्त्र सब फटे हुए हैं, इससे मैं समझ गया ना कि तुम्हें क्या चाहिए और तुम्हारी क्या आवश्यकता है, और मैंने तुम्हें दे दी। तब वो जरूरतमंद व्यक्ति हंसने लगा कि वाह राजा तुम धन्य हो, खुश हो गया वो। राजा आप धन्य हो कि आपको सब पता चल गया और जो जो मुझे चाहिए, जो मेरी नीड्स है आपने वो पूरी कर दी। ऐसे ही प्रिय बंधुओं, एक राजा को पता चल जाता है कि इस जरूरतमंद व्यक्ति को क्या चाहिए। एक बच्चे के रोने से पता चलता है माँ को कि मेरे बच्चे को क्या चाहिए। 3 महीने का बच्चा रोता है, अगर उसको भूख लगी है, प्यास लगी है, उसको, बच्चे को पेट में दर्द है, कान में दर्द है, वो माँ समझ जाती है। 3 महीने का बच्चा अगर भूख लगी तो भी रोता है, प्यास लगी तो भी रोता है, कान में दर्द है तो भी रोता है, पेट में दर्द है तो भी रोता है। बच्चा एक ही काम करता है, रोता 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 है। हर काम में ऐसे माँ को पता चल जाता है कि बच्चे को क्या ज़रूरत है, बच्चे को किस चीज़ की ज़रूरत है। ऐसे ही राजा को पता चल गया था कि ज़रूरतमंद व्यक्ति की क्या ज़रूरतें हैं। अरे इसी तरह से उस परमात्मा को पता चलता है कि हमें क्या चाहिए, क्या क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए, क्या हमारे भले के लिए है और किस चीज़ से हमें नुकसान होने वाला है, वो सब जानता है। इसलिए उस परमात्मा को आप इतना जान लो कि उसे सब पता है कि हमें क्या चाहिए।
हम्म? अरे एक राजा को पता चल जाता है, एक माँ को पता चल जाता है कि मेरे बच्चे को क्या चाहिए, राजा को पता चलता है जरूरतमंद को क्या चाहिए, ऐसे ईश्वर को पता है कि हमें क्या चाहिए। बस उसका भजन करना, उसका नाम सिमरन करना, उसे सब पता है कि मेरे भक्त की क्या ज़रूरतें हैं, मेरे प्यारे की क्या ज़रूरतें हैं। और गीता में तो कृष्ण कहते हैं योगक्षेमम महामयम, मैं अपने भक्त की सारी आवश्यकताओं को पूरा करता हूँ जो निरंतर भजन करते हैं। इसलिए उस govind का निरंतर भजन करो, harekrishna harekrishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। भगवान को सब पता है। आप कहोगे हम भगवान से मांगे तो देगा, नहीं, बिना मांगे भी वो दे देता है। आपने तो कहावत सुनी होगी, बिन मांगे मोती मिले, बिन मांगे मोती मिले। अरे बिना मांगे तो वो मोती तक दे देता है। कई ऐसी चीजें होगी जीवन में जो आपने नहीं मांगी होगी फिर भी उसने दे दी, उसको सब पता है इसको क्या जरूरत है। और माफ करना, कई चीजें वो नहीं देता है, हम मांगते हैं तो भी नहीं देता है, क्योंकि उसको पता है इस चीज में उसका नुकसान होगा। वो हमेशा हमारा भला सोचता है, ठीक है। और हमारे साथ रोज सुबह साढ़े चार से साढ़े पाँच बजे जरूर उठिए, यूट्यूब चैनल damodar Das पे लाइव रहकर हमारे साथ हरी कथा सुनिए, जप सुनिए, जप करिए हमारे साथ पक्का। harekrishna. पूरी कोशिश कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा। harekrishna.